नमस्कार दोस्तों रेलेवे के तरफ से बड़ी खबर सामने निकल कर आ रहे हैं सूत्रों के माध्यम से जानकारी मिले कि ट्रेन कब से चलाई जाएगी और दोस्तों बहुत बड़ा बदलाओ किया गया है आपको जानना बहुत जरूरी है तब ही आप यात्रा कर पाएंगी ज दोस्तों कर आप लोग चैनल पने हैं चैनल को सब्सक्राइब किजिए और वीडियो को लाइक से जरूर किजिगा दोस्तों देखें न्यूज में जानकारी पब्लिस किया गया है आई यार सीटी सी लागडाउन के बाद चलेगी स्पेशल ट्रेनें देना पड़ सकता है ऐसे में लोगों के मन में सवाल उठ रहे हैं कि क्या तीन माई के बाद ट्रेन सर्विस सुरू की जाएगी हलाकि इसे लेकर कोई अधिकारिक जानकारी साजा नहीं की गई है लेकिन मेडिया रिपोर्ट की माने तो रेलवे लागडाउन के बाद सर्विस सुरू करने के बिचार कर रही है इन ट्रेनों को जोन में चलाने की यूजना पर बिचार किया जा रहा है अभी तक सिर्फ ग्रीन जोन में चलाने की यूजना है ट्रेन चलेंगी लेकिन होंगी सरतें जी आ दोस्तों रेलवे फिलाल ग्रीन जोन में ट्रेन चलाने पर बिचार कर रही है के इमर्जंसी में ही यात्रा करने की जाज़त मिलेगी रेलवे ओरेंज जोन, रेड जोन, हाट स्पोर्ट एरिया में कोई यात्री ट्रेन नहीं चलाएगा इस स्पेसल में फिलाल सिर्फ सिलिपर ट्रेने चलाने पर विचार किया जा रहा है ट्रेन में कोई AC और जनल डिबबा नहीं होगा ट्रेन के कोच में सिर्फ अपर और लोवर बर्थ होगा मिडल बर्थ को हटा दिया गया है यात्रियों की संख्या को सीमित रखा जाएगा चुगाना पढ़ सकता है अधिक किराया वहीं इस स्पेशल ट्रेनों का किराया भी अधिक रखा जाएगा ताकि लोग सिर्फ एमर्जन्सी में ही सफर करें सीनियर, सिटिजन, दिब्यांगो और छात्रों आदिको यात्री किराया में कोई छूट रही मिलेगी इन स्पेशल ट्रेनों में सिर्फ वही लोग सफर कर सकेंगा जिनका टिकट कंफर्म होगा इन ट्रेनों में सोसल डिस्टेंसिंग का पूरा ख्याल रखा जाएगा तो दोस्तों ये बड़ी खबार आ रही है आपको ये सारी सावधानिया बरतनी होंगी कि राया भी ज्यादा लगेगा दोस्तों रेलवे से जुड़ी और कोई जानकारी होगी तो आप तक पहुंच जाएगी आपको टिंसर लेनिक जोत नहीं है तो दोस्तों जय हिंद जय भारत